दोस्तों जैसे कि हम सब जानते हैं, हमारे सारी BTS मेंबर्स अपने लुक्स को लेकर भी पूरी दुनिया में बहुत ही ज्यादा फेमस हैं। सारी BTS मेंबर्स Amazing Charming Personality के मालिक हैं और सभी की अपनी अलग खासियत हैं। इसके साथ ही दोस्तों हमारे प्यारे बेबी मोची यानि जीमिन अपने Amazing Hair Flip के लिए भी बहुत ही ज्यादा फेमस हैं। उनके Charming Personality और Amazing Facial Features फैंस को उनका दिवाना बना देती हैं। पर दोस्तों एक बार एक आर्मी ने जीमिन को कुछ ऐसा कह दिया था जिसे डाइजिस्ट करना जीमिन के लिए impossible था। इसके साथ ये उस आर्मी की बात सुनकर जीमिन को काफी ज्यादा गुसा भी आ गया था पर जीमिन ने शो नहीं करा। क्योंकि वो आर्मी इसके साथ ने बिल्कुल भी एंगरी होना नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका गुस्ता बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो अगर आपको भी पूरी बात जाननी है तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। दोस्तों एक बाद जीमिन लाइव आए हुए थे उसी दोरान एक फैन ने जीमिन से मैरिज के लिए पूछा। जिस पर जीमिन ने कहा कि वो इस बारे में सोचेंगे क्योंकि वो अभी यंग है। तो उस fan ने Jimin से कहा कि वो old होने के बाद भी बहुत ही ज्यादा अच्छे लगेंगे। इसके बाद Jimin ने कहा कि जब मैं old हो जाओंगा तब मेरे बाल नहीं रहेंगे। मुझे पता है तब आप मुझे पसंद नहीं करेंगी। और इसके बाद fans उन्हें Bad Jimin कहना शुरू कर देते हैं। दोस्तों Bad उन persons को कहा जाता है जिनके बाल नहीं रहते जो गंजे होते हैं। और एक आर्मी ने उन्हें कह दिया I love you Bad Jimin। और इसके बाद Jimin इस word को सुनकर काफी ज्यादा अफसेट हो गये थे। और उन्हें बहुत ही ज्यादा गुसा भी आ रहा था। इसके बाद वो आर्मी से कहते हैं कि वो कैसे उन्हें गंजा बोल सकती हैं। और वो कहते हैं कि उन्हें ऐसा कहकर ना बुलाएं। इसके साथ ही Jimin कहते हैं कि वो आल्मोस्ट उस आर्मी पे रिपोर्ट मारने वाले थे। क्योंकि वो एक आइडल है तो अगर कोई हुने ऐसा कुछ बोले तो वो बिल्कुल ही स्टैंड ले सकते हैं। और हम सब जानते हैं Jimin इतने ज्यादा स्वीट है कि वो ऐसा कुछ करेंगे तो नहीं। पर उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी जिससे साफ पतर चलता है कि वो गुस्से में थे। इसके साथ ही दोस्तों उनके सामने उनकी प्यारी आर्मी थी जिस कारण उन्होंने अपने गुस्से को शो नहीं करा बख हसते रहें। और दोस्तों आर्मी इसको भी ये ध्यान रखना चाहिए कि वो इतने बिगेस्ट आइडल से बात कर रही हैं। तो उन्हें ऐसा कुछ नहीं बोलना चाहिए जिनसे कोई भी हर्ट हो। क्योंकि ये मेसेजिस तो सभी कोई देखते हैं। बाकि आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट कर जरूरी बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो वीडियो को लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब करें इसके साथ ही आप हमें इंस्टागाम पर ही फालो कर लें जिसके लिंक चैनल पर दी हुई है। अपना बहुत सब्सक्राइब रखें मिलती हूँ आप से अगले वीडियो पे।